ऐसे जब 20 साल पहले मैं ख़डा हुआ था ऐसे किसी ओफिस में जाके तो मुझसे पूछा गया था कि क्या है किसी डिरेक्टर के एसिस्टन ने पूछा तक क्या है मैंने का एक्टर है बोले दिखने से तो लगते नहीं हो एक्टर हो तो क्या होता था कि इंडिस्ट्री में हमेशा ये चलन था कि एक्टर हीरो जो होता वो छे फुट का होता और गोरा होता है और लंबा चोड़ा बले शल्ले होते हैं मनला हम तो बस ऐसे ही चले गए था है ऐसा समझता था वो और शिप्रम मैं आपको यकिन दिलाना चाहता हूँ इस चीज का कि मेरे खुद के रिष्टेदारों ने भी जब मैंने उनसे इच्छा जाहरी की कि मैं आक्टर बनना चाहता हूँ तो उन्हों ने भी मुझे डी मॉरोलाइज किया कि पहले शकल तो देख लिए अपनी कि पाँच फूट का छोटा पतला दूबलसा आदमी काला कलूटा मुझे खुद को पता नहीं था कि इंडिस्टी में मेरा क्या हाल होगा बट एक जिद थी एक जिद थी और हजारों लाखों मनलब सालों साल से इंडिस्टी में सिर्फ यही चलन था कि एक्टर तो हीरो तो जो ऐसा होता है लेकिन सब और सिचुएशन के बावजूद भी गाए लेकिन एक चीज मेरे दिमाग में थी कि जो सब करने वो नहीं करना है तो अलग क्या करूँ अलग क्या होना चाहिए उसके लिए ट्रेनिंग की ज़रूरत थी जो मैंने नेशनल स्कूल ओफ ड्रामा में आके ट्रेनिंग ली तीन साल मैंने अक्टिंग की पढ़ाई की वहाँ पे और अपनी क्राफ्ट के बारे में समझा के एक्चुली इस प्रेस्नालिटी में अगर मैं लोगों को इंप्रेस करना चाहता हूँ उसके लिए एजुकेशन की बहुत जरूरत है या जो भी आप काम कर रहे हूं उसमें क्राफ्ट उसका एक्सपर्ट होना बहुत जरूरी होता है ऐसे ही हवा में नहीं के जैसा पहले होता था आरे यार तो तो बहुत खुबसूरत दिखता फिल्मों में जाके काम करना शुरू कर दे ऐसा नहीं किसी चीज को बारी किसे जानना उसके लिए ट्रेनिंग की एक्सपर्ट की एक्सपिरियन्स की जरूरत होती ये तो मैंने ट्रेनिंग ली नेशनल स्कूल उफ ड्रामा से और 2000 में मैं पहुंच के मुंबई मुंबई पहुंचने के बाद जब हम किसी ओफिस में जाते थे आई थिंग उससे पहले चलन नहीं था बिलकुल भी हम लोग गए जैसे मैंने बताया क्या ओफिस में खड़ोगे भाई हम एक्टर हैं काम दोगे क्या तो बहुत पहले पहले हुलिया तो देख अपना तू तो ये हर बार सुनने के लिए मिलता था और बात भी सही थी क्योंकि उससे पहले कभी कोई आपने देखा नहीं होगा कोई कोई इतना बड़ा कोई इतनी सी प्रेसनेलिटी का पांच वोट छेंज का अदमी पतला दूबला सा मरियल सा कि कभी ये इस तरह के लोग आक्टर भी बन सकते हैं हीरो भी बन सकते हैं स्टार भी बन सकते हैं ऐसा चलन था ही नहीं मैं confident था because of my training मैंने training ली थी और अपनी craft के बारे में बहुत अच्छे से जानता था मैं और इस चीज़ का सिर्फ confidence था मुझे कि आज नहीं तो कल कल नहीं तो परसो या 10 साल या 20 साल या 30 साल 30 साल के बाद number ज़रूर आएगा मेरा मैंने मैंने कभी भी अपने को target नहीं किया target नहीं दिया मैंने कि अगर 2 साल try करके देखता हूं उसमें अगर हो गया तो ठीक है वरना कोई दूसरा field अपना लूँगा ऐसा कभी नहीं जिस चीज का passion होता है जज़बा होता है अगर आप दिल से चालो न तो पूरी दुनिया जुग जाती है उसके उपर उसको पूरा करने के लिए पूरी काइनात काइनात एक हो जाती है कि इस आदमी की जिद के लिए इस आदमी की जिद के आगे जुखना पड़ेगा और पूरी दुनिया जुखती है आपकी जिद के आगे लेकिन आपको जिद्धी होना पड़ता है आपको बहुत सारे sacrifice भी करने पड़ते है क्यूंकि ये आपने चाहा है परिक्षा देनी पड़ती है आपको जितना बड़ा इमतहान होगा उतनी बड़ी परिक्षा भी देनी पड़ेगी आसान काम नहीं है छोटे छोटे टार्गेट बनाएंगे तो छोटे उमी निप्टारा हो जाएगा हमेशा अपने आपको टार्गेट बड़ा दो तो उसके लिए उसके लिए हमेशा अपने आपको अनकंफर्ट जोन में डालो कि जो पॉसिबल जो इम्पॉसिबल है उसको पॉसिबल करने की शिद्दत पैशन आपके अंदर होने चाहिए वो हो जाता है आज जो दुनिया में इतने सारे एक्सपरिमेंट हुए है यह सिर्फ इसी बिना पे हुए है पागलपन के जरीए ही हुए है यह सारे एक्सपरिमेंट एक मैंने कहीं सुना था कि कि जब आप एक्सपरिमेंट करते हैं तो फैलियर भी होते हैं कई बार फैलियर होते हैं कोई एक एक्सपरिमेंट करने के लिए कोई एक चीज़ करने के लिए बहुत बार हमने भी जहला है बहुत बार failure हुए हम लोग लेकिन at least हमें इतने सारे failure होने से इतने तरीके पता चले कि इन तरीकों से success नहीं मिल सकती for example Edison ने जब bulb का विश्कार किया तो सो बार experiment किये अपनी जिंदिगी में सो बार experiment करने के बाद जब उसको पता चला कि अरे formula पर ये था bulb बनाने का तो at least उसको ये उसके साथ साथ उसको ये भी पता चला कि सो जो तरीके हैं सो तरीकों से bulb नहीं बनता ये भी पता चला उन failures में उसको जब हम लोग मुंबई आए तो हमें मालूम था हमारे पास personality नहीं है हमारे पास back नहीं है ये हमारे father, दादा, परदादा तो फिल्म डिस्टी में है नहीं हमी है तो हमें क्या करने चाहिए इसलिए लोगों के बीच में घुसे रहते थे आम लोगों के बीच में घुसे रहते थे उनका experience सुनते थे उनको observe करते थे तो I think मेरे पास 15 साल तक 10 साल, 10-12 साल तक कोई काम नहीं था जैसे आपने बताया कि बहुत ही 10-10 सेकेंड के रोल करके घर में आके बढ़ जाता तो पूरे साल के खाली बटे रहते थे हम लोग लेकिन एक चीज थी के लोगों के बीच में रहते थे लोगों के बीच में रहने से ये एहसास हो आमें के तरह तरह के लोग हैं लेकिन हमारी इंडिस्ट्रे में सिर्फ एकी तरह की एक्टिंग होती है हजारों करोडों लोग हैं इस दुनिया में लेकिन एक्टिंग सिर्फ एकी तरीके से होती है हमारे हाँ तो मुझे लगा यार मैं तो ट्रेंड भी हूँ मुझे से अपनी आर्ट भी आती है और हजारों लोगों को मैं अब्जर्ब भी कर रहा हूँ तो यह तो सबसे अच्छा सूत रहे है यह तो इससे तो मैं बहुत कुछ कर जाओंगा तो जब यह सुथ पता चला मुझे कि अब मैं यह जो हाजारों लोगों को मैंने अब्जर्ब किया है अब जब भी मुझे कोई रोल मिलेगा उनी में से वो एक इनसान होगा उसी में वो ठाकरे बाड़ा साब ठाकरे होंगे उसी में मंतो होगा उसी में गणेश गायतुंडे होगा उसी में फैसल खान होगा उसी में माजूम्दार साब होगे तो इस तरह के यह कब हुआ जब मैंने लोगों को अब्07र्ब करना शुरू किया लोगों के बीच में रहे, मैं 15 साल के बाद जो मेरी लाइफ थी, जिसमें खाने तक को नहीं मिलता था, आप fortunate अपने आपको समझने लगा था, कि thank God, कि मुझे ऐसे ऐसे लोगों के बीच में मुझे रहने का मौका मिला, तो कभी भी I think मुझे लगता है कि कभी भी, जब आप struggle कर रहे होता है वो एक मौका होता है आपके पास, वो एक chance होता है आपके पास, कि कैसे उस, उसमें आप अपना observation, experience, जब आपको काम मिलेगा वो उसमें लगाएंगे आप, तो मेरी लाइफ बहुत ही, आज जब मैं सोचता हूँ कि यार यह तो बहुत ही अच्छा हुआ तो जो पंदरा, दस, बारा साल मैंने बिना काम के गुजारे, जो लोगों के बीच में रहा था, हमें आज वो काम आ रहा है मेरे, जहां ज़रा सो कोई character मिलता है तो आदमी इस पस गई यह बंदा है, मैंने देखे हैं इस तरह के लोग, I think यही हमारी सबसे बड़ी जीत है, as an actor अपकोस इस्टेगल में बहुत सारी चीज़े sacrifice करनी पड़ती है, क्योंकि खुजली आपको हुई है, आप ही को मिटानी पड़ेगी आप जो आप हैं, वो आपने बनना चाहा था, और अगर disappointment आ रहे हैं, तो आप तो complain भी नहीं कर सकते क्योंकि आप भी ने चाहा था यह बनना तो बस यही था कि 10-12 साल तक मैंने सोचा था, 10-12 साल जब struggle हो गए तो मेरे बहुत जादा वो भी हुआ क्यार छोड़के चले जाते हैं, कुछ काम मिलनी रहा है, क्या हो रहा है, कुछ पता नहीं, I don't know, मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा फिर यह होता था कि नहीं, मेरी मदर जो है न, एक लेटर लिखती थी मुझे हमेशा, तब मोबाल लुबाई नहीं आये थे, पेजर आये थे, तो पेजर यहाँ पे लगा के चलते थे हम लोग जब उनको मालूम हो जाता था कि बंदा जो है न, थोड़ा सा फ्रस्टिशन में है, डिप्रेशन में है, क्योंकि काम नहीं मिल रहा, तो मेरी माम मुझे एक लेटर लिखती थी, उसमें लिखती थी, लिखने के बाद एक लास्ट में लिखती थी, बारा साल में कच्छरे के दिन भी बदलते हैं, तू तो इंसान है, तेरा दिन भी बदलेगा, तो उन सब चीजों को देखके, कोई एक शेर, कोई एक कोटेशन, कोई इस तरह की जो मोटिवेशन, मोटिवेट करती हैं, जो लाइन्स आपको, उनका रहना, उन पर बिलीव करना बहुत जरूरी होता है क्योंकि वही चीज़ आपको मोटिवेट करती हैं, आगे बढ़ाने के लिए, और जिब खराब वक्त होता आपको, वो लाइन्स, वो पॉइम्स, वो सारी चीज़ा आपको संबल देती हैं, मजबूती देती हैं, ताकत देती हैं, और मैं जिस गाउं साय था, डिस्टिक मु करते के लिए रात में कभी आ गई, या एक महिने के बाद हलका साथ मू दिखा के चलिगी, इस तरह की लाइट इस तरह होती थी, वो ही लैंप में पढ़ना है, स्टार्ट किया लैंप, तो छोटे से गाउं से आने के बावजूद, फिर दिल्ली हमार दिल्ली, मतलब शेहर भी हमें ऐसा लगता था, पत्रह नहीं क्या है, मतलब डर लगता था, मैं जब मुंबई में आया था, तो वह 15 दिन तो घर से बाहर रही नहीं निकला था, क्योंकि इतनी स्पीड देख रहा था हमें, कि इतनी स्पीड में तो हम चली नहीं पाएंगे, इस शेहर के तो थीटर के जो मेरे दोस्त थे वो बोलते क्यों भाई वापस आगे तुम भी जैसे बहुत सारे लोग वापस आ रहे तो तुम भी वापस आगे चलो लग जाओ ठेके गाउं में इसली नहीं जाता था अपने कि जो पहले ही बोलते थे वो लोग के शकल तो देख ले फिर हार के उनके सामने चला गया तो क्या बोलेंगे हो जहां से ट्रेनिग ली भी दिली से नमा जाता था मैं जो भी है मर ना जीना मुंबई में ही होगा रेबह सकसिस की सकसिस अगर 30 साल बाद भी मिलेगी उसके लिए भी मतलब तैयार रहना चाहिए सकसिस की कोई डेट नहीं होती कोई तारीख नहीं होती कोई टारगेट नहीं होता कि इतने ही दुनों में मिल जाएगी इन्सान का काम होता है आई थी मुझे लगता है कि मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि लाइफ ना हमेशा अपने आपको लाइफ में पुश करते रहो और पैशन के साथ जिस भी आप काम में हो जो भी आप काम कर रहे हैं उसमें पैशन के साथ लगे रहना बहुत जरूरी होता है क्योंकि passion से क्या होता जिस भी आप field में होते हैं उसकी details detailing मिलनी शुरू होती है जैसे जब आप समंदर में देखते हैं समंदर देखते हैं समंदर की जब गोता मारते हैं नीचे जाते हैं तो आपको एक धीरे धीरे बहुत कुछ दिखाये दिना शुरू ऐसी आपका भी field है कोई हर field ऐसे ही होता है उसमें असीम संभावना होती है इतनी possibilities होती है कि I think दुनिया का हर काम में इतनी possibilities सिर्फ अगर एक दर्जी है पेंड सीता है 1000 तरीकी की पेंड सी सकता है अगर वो चाहे तो अगर उसने नहीं चाहा तो जो train चला रहा है वो यसीता जाएगा ठीकर अगर उसने चाह लिया कि मैं ऐसा कुछ मैं ऐसा कुछ करता हूँ तो 1000 तरीकी किसी देगा वो पैंट ऐसे हर फील्ड में possibilities बहुत होती है और एक perfection होता है for example जैसे हम लोग उने training इसलिए लिए कि perfection आजाए अपने काम में जैसे एक मैंने example सुना था कि ये छोटी छोटी चीज़े जो मैं बता रहा हूँ चुकि मैंने बच्पन में सुनी थी उनी को अपनी life बना के आगे बढ़ा तो आज यहाँ पर हूँ इसलिए वो छोटी छोटी चीज़े बहुत कामाती है उनको सुनना बहुत जरूरी होता है इंसान के लिए बताते हैं के एक बहुत बड़े पता निये सच है जूट है मुझे इतना साथ नहीं मालूम बट कोई बहुत बड़े इंसान हुए लेकिन वो पहले मौची थे जूता सीते थे लेकिन जूता जहां से सीते थे ना वहां से कभी फटता नहीं था वो बली दूसरी जगह से फढ़ जाए, लेकिन वहां से नहीं फढ़ता था, क्योंकि उसका पैशन था, जूता सीना, काम भले ही वो है, लेकिन उस काम में भी उनका पैशन है, तो इसी वजह से वो इतने पॉपुलर होते चले गए, क्यार जूता फढ़के लेकिन सिल्वाना वही जाके है, क्योंकि आगर उनके सी दिया वहां पे, जिन्देगी भर वहां से जूता नहीं फढ़ेगा, तो छोटी छोटी चीजों में, यह जो परफेक्शन, पैशन, यह सारी चीजों तो यह आपका आगे बढ़ाती है, बहुत आगे ले जाती है, लेकिन उसके वही है, कु का मानना है कि मैं लग पर बिलिफ नहीं करता हूँ, मेरे सामने आज तक मेरी, मेरे सामने लगी ली कोई चीज नहीं हुई, कि मैं लगी ली यहां तक पहुँच गया, आज जो आप प्रोमो देख रहे थे, जो क्लिपिंग्स देख रहे थे मेरी, मैं लगी ली नहीं ठीक ही है मैंने उसके लिए ट्रेनिंग ली है